नमस्ते फ्रेंड्स, मैं सीमा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। तो आज मैं बनाऊँगी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगने वाली kaddu ki kheer. आप तो एक बार इसे ज़रूर बनाकर देखना, ये खाने में इतनी अच्छी लगती है कि आप बाकी सारी खीर खाना भूल जाओगे। एक बार ज़रूर बनाना आप इसी तरीके से kaddu ki kheer, और वीडियो पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और अगर आपने इसे मेहमानों को दे दी खाने के लिए तो वो आपसे इसकी रेसिपी पूछेंगे कि आपने इसे कैसे बनाई। चलिए बनाते हैं बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली kaddu ki kheer. kaddu ki kheer बनाने के लिए मैंने कद्दू लिया है, बिल्कुल कच्चा वाला कद्दू है और इसका अंदर से कलर हम देखेंगे तो येलो कलर है इसका। तो इसे हम छील कर काट के तैयार कर लेंगे और अंदर वाला पार्ट मैंने हटा दिया है और ग्राम्स में नापें तो ये मेरा वन के जी कद्दू है। ये देखिए मैंने कद्दू को छील के काट के ले लिया है। अब हम इसे बॉईल करेंगे। तो बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, उसमें सारा कद्दू डाल लेंगे हम। और कद्दू में वैसे भी बहुत सारा पानी रहता है तो मैं थोड़ा पानी डाल रही हूँ, इसे डुबा नहीं रहे हम, थोड़ा ही पानी डालेंगे और हम इसे ढककर पकाएंगे। हमारा कद्दू पक रहा है जब तक हम एक गैस पर दूध रखेंगे बॉईल करने के लिए, क्योंकि हमारी खीर जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी, इसलिए हम एक गैस पर दूध को बॉईल कर लेंगे। और वैसे भी कद्दू तो बिल्कुल सॉफ्ट रहता है तो बहुत जल्दी से बॉईल हो जाता है हमारा। जब तक दूध भी गर्म नहीं होगा तब तक कद्दू बॉईल हो जाएगा। डेढ़ लीटर दूध लिया है मैंने और ये फुल क्रीम दूध है। आप तो जब भी खीर बनाएं बिल्कुल फुल क्रीम दूध से बनाएं। चार मिनट के करीब हो गए हैं तो अब हम कद्दू को चेक कर लेते हैं कि बॉईल हुए कि नहीं हमारे। एक कद्दू का पीस लेंगे और उसमें हम फोक को चुबा के देखेंगे तो बहुत अच्छे से अंदर जा रहा है। तो हमारा कद्दू बिल्कुल परफेक्ट बॉईल होकर तैयार हुआ है। बस हमें इतना ही चाहिए। गैस को बंद कर देंगे और एक छलनी ली है मैंने, उसमें सारे कद्दू को हम डाल लेंगे जिससे इसका सारा पानी जो बचा है वो निकल जाए। पंद्रह से बीस सेकंड तक हम इसे रखा रहने देंगे ताकि इसका पानी निकल जाए। बस हमारा सारा पानी निकल ही गया इसका। तो अब जो हमने कढ़ाई में दूध को बॉईल होने के लिए रखा था उसमें सारा कद्दू हमारा डाल लेंगे। तो अभी कद्दू थोड़ा गर्म है इसलिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके डाल रही हूँ। तो सारा कद्दू डाल लेंगे और इसे चलाते हुए पकाएंगे। बस आप तो ऐसे ही बनाना, बिल्कुल पूरी स्टेप फॉलो करना, आप परफेक्ट खीर बनाकर कद्दू की तैयार करोगे और जो भी खाएगा आपकी तारीफ करे बिना रह ही नहीं पाएगा। वैसे भी बच्चे तो बिल्कुल खीर खाना, मीठा खाना पसंद ही नहीं करते, तो मेरी बेटी की तो ये बहुत ज़्यादा फेवरेट खीर है। वो कोई सी भी खीर नहीं खाएगी लेकिन इसे kaddu ki kheer को वो ज़रूर खा लेती है। इसलिए आपके बच्चे भी इसे ज़रूर खाना पसंद करेंगे। आप तो सिर्फ एक बार इसे बना कर देखना। इसे पकते पकते दस से बारह मिनट हो गए हैं हमारी खीर को। तो अब हम थोड़ा इसे मैश कर लेंगे।
आप इसे पटेटो मैशर से भी मैश कर सकते हैं। मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा मैश हो जाती है, मुझे वो पसंद नहीं है, इसलिए मैं इसे चम्मच से दबा दबा कर मैश करती हूँ। तो इसका बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है इसका। तो आप तो जब भी बनाएं बिल्कुल ऐसे ही बनाकर तैयार करें। थोड़ी देर और पकाएंगे हम इसको, और ना ही हम इसमें कोई कलर ना केसर किसी चीज़ का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो ये देखिए मैंने चम्मच से इसे दबा दबा कर कितने अच्छे से मैश कर ली है। और ये देखिए हमारा कद्दू पीला था ना, इसलिए बिल्कुल इसे दबाया तो इसका कलर येलो हो गया बिल्कुल। और मैं यहाँ पर इसमें चीनी डाल रही हूँ, तो ये मेरी डेढ़ सौ ग्राम के करीब चीनी है। मुझे इतना ही मीठा पसंद है और आपको अगर थोड़ा ज़्यादा हो तो आप थोड़ी और डाल सकते हैं, और कम पसंद हो मीठा तो आप थोड़ा कम कर सकते हैं, वो आप आपके हिसाब से कर लें। और ये देखिए हमारी कितने अच्छे से खीर बनकर तैयार हुई है। तो बस हमने चीनी डाली है अभी, तो थोड़ी देर इसे और पका लेंगे। और ये देखिए इसका कितने अच्छे से टेक्सचर आया है, तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट खीर बनकर तैयार हुई है। और बस गैस को हम बंद कर देंगे यहीं पर। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। ये देखिए इसका कितना अच्छा टेक्सचर आया है, तो बिल्कुल एकदम हमारी खीर परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। और हम इसे सर्व कर रहे हैं तो ये कितने अच्छे से एक साथ गिर रही है। और ये देखने में तो इतनी अच्छी लग रही है, खाने में ये उससे भी ज़्यादा अच्छी लगती है। हमने इसमें बिल्कुल भी मेवे का इस्तेमाल नहीं किया है, बस थोड़ा सा ऊपर मैं इसे गार्निश कर रही हूँ पिस्ता और बादाम से। और मैं तो आपसे यही बोलूँगी कि आप तो बिल्कुल इसे kaddu ki kheer को कद्दू के स्वाद में ही खाएं और इसमें कोई से भी ड्राई फ्रूट्स ना डालें, इसलिए ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। और इस खीर को बनाने में मुझे 22 मिनट के करीब लगे थे। और हम इसे अच्छे से पकाएंगे, इसका टेस्ट उतना ही दुगना बढ़ जाता है। ये गरम खाने में भी बहुत अच्छी लगती है और अगर आप इसे 30 मिनट के लिए फ्रिज में रख के खाएंगे ना तो इसका स्वाद इतना बढ़ जाता है कि बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है ये खाने में। तो एक बार आप इसे ठंडा करके ज़रूर खाएं। अगर आपको मेरी ये kaddu ki kheer की रेसिपी अच्छी लगी हो तो पहले आप इसे बनाकर ज़रूर देखना, फिर मेरी वीडियो को लाइक करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको कैसी लगी, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।
Deep within, here we go.
Thank you.
But somehow I'm caught in the middle.